उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में होने जा रहे महाकुंभ 2025 के आयोजन की तैयारियां जोरों शोरों से चल रही हैं। इन तैयारियों में प्रयागराज को नया रूप देने के लिए हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं। शहर की सड़कों, चौराहों, दीवारों और पार्कों का सौंदर्यीकरण किया जा रहा है। केवल इतना ही नहीं, कुंभ में जाने वाले सभी यात्रियों, श्रद्धालु और कल्पवासियों के लिए अब यूपी सरकार खान पान की भी व्यवस्था कर रही है। जी हाँ, आपको बता दें कि कुंभ मेले में आने वाले कल्पवासियों और श्रद्धालुओं के लिए योगी सरकार राशन कार्ड जारी करने वाली है। इन राशन कार्डों को दिखाने पर श्रद्धालुओं को राशन उपलब्ध कराया जाएगा। बता दें कि साल 2025 में प्रयागराज में महाकुंभ मेले का आयोजन किया जाएगा, जिसमें करोड़ों श्रद्धालुओं के आने की संभावना है। योगी सरकार ने महाकुंभ की तैयारियां शुरू कर दी है। महाकुंभ में कई लोग आते हैं और वहां लंबे समय तक ठहरते भी हैं, जो आमतौर पर वहां उपलब्ध संसाधनों पर पूरी तरह से निर्भर होते हैं। खासतौर से वे श्रद्धालु कुंभ में होने वाले भंडारों पर ही निर्भर रहते हैं, जिसके चलते वह कभी कभार भूखे ही सो जाते हैं। ऐसे में अब योगी सरकार के नए एक फैसले के बाद महाकुंभ में आने वाले ऐसे श्रद्धालु अब भूखे नहीं सोएंगे। इस बार उत्तर प्रदेश सरकार श्रद्धालुओं को फ्री राशन की सुविधा देगी। महाकुंभ में कई दिनों तक रहने वाले कल्पवासियों को और श्रद्धालुओं को सरकार की ओर से राशन कार्ड जारी किया जाएगा, जिनका इस्तेमाल करने पर उन्हें राशन की सुविधा दी जाएगी। सरकार की ओर से खाद्य एवं रसद विभाग द्वारा पूरा मेले के क्षेत्र में 160 राशन की दुकानों की व्यवस्था की जाएगी, जहां श्रद्धालुओं को उचित कीमत पर राशन मुहैया कराया जाएगा। मेला क्षेत्र में सरकार की ओर से जो राशन दुकानें सेटअप की जाएंगी, वहां पर कल्पवासियों को और श्रद्धालुओं को राशन कार्ड दिखाने पर राशन दिया जाएगा। सरकार की ओर से जनवरी और फरवरी दो बार राशन दिया जाएगा। इसके लिए पांच गोदाम भी अलग से बनाए जाएंगे। सरकार से मिली जानकारी के मुताबिक इस पूरे प्रोजेक्ट पर 43 करोड़ रुपए से ज्यादा का खर्चा आएगा। श्रद्धालुओं को इन राशन दुकानों पर चीनी और रसोई गैस भी दी जाएगी। एलपीजी सिलेंडर खरीदने के लिए अलग से आउटलेट्स लगाए जाएंगे। तकरीबन दो लाख श्रद्धालुओं को राशन कार्ड जारी किए जाएंगे। सरकार की इस योजना का लाभ अखाड़े और शिविर में रहने वाले श्रद्धालु और कल्पवासी भी ले सकेंगे। तो ऐसे ही तमाम जानकारियों से जुड़ने के लिए व उन्हें जानने के लिए देखते रहिए LNI.